Hello friends, welcome to gamdar edu. जैसे कि आप देख रहे हैं, आज आपके सामने एक और नई वीडियो लेकर आया हूं। इस video me aap sikhenge jamin napna, ठीक है, यानी कि कोई सा भी खेत हो, कैसा भी जमीन हो, बिल्कुल आप सरल तरीके से जमीन नापना सीख जाएंगे। जी हाँ, मैं बिल्कुल गारंटी से कह सकता हूं कि अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो इस बात की गारंटी है कि कैसा भी आपके सामने जमीन का नक्शा आ जाए, कैसा भी जमीन आ जाए, ठीक है, आड़ा टेढ़ा कैसा भी हो, उसको आप सरल तरीके से कैलकुलेट कर पाएंगे और आप बिल्कुल इजी तरीके से उसको आंसर निकाल लेंगे। यानी कि कितना चौड़ा कितना लंबा क्या है जमीन का, कितना squre ft है, सब आप तरल, सरल तरीके से निकाल लेंगे। और जी हाँ, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये भी बताऊंगा कि squre ft में कैसे कन्वर्ट करते हैं, Gaj में कैसे बदलते हैं, ठीक है, वो सारी चीजें इस video में कवर होने वाला है। तो वीडियो को ध्यान से देखना, इसकी बिल्कुल मत करना। वीडियो को अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन ये है, मतलब कहने का मतलब कुछ इस प्रकार का आपके सामने खेत है। ऐसे जो खे-, खेत की जो breadth है वो कितना 100 फीट है, कितना है 100 फीट। इधर से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मान लीजिए इसको हम नाम दे देते ए, इसको हमने ए दे दिया, इसको बी दे दिया और इसको सी और इसको डी दे दिया, ठीक है। यानी कि ए से लेके बी बिंदु तक जो आपकी जो लम-, यानी कि उसकी जो लेंथ है, मतलब यहाँ से आप इसको लेंथ मानेंगे, वो जो लेंथ है कितना है 100 फीट है, ठीक है। उसके बाद इसी के अपोजिट वाला जो साइड है वो कितना है 50 फीट, कितना है 50 फीट है, कितना 50 फीट है। Then इसके बाद जो ये वाली जो लाइन है, ये वाली जिसको लेंथ बोलते हैं, ठीक है, बी से लेकर सी पॉइंट तक ये कितना है 40 फीट है, कितना है 40 फीट। और ए से डी तक कितना है 50 फीट है। कुछ देख पा रहे हो नक्शा कुछ इस प्रकार से कि यहाँ तो बिल्कुल लंबी लाइन जा रही है, लेकिन ये ऐसे आड़ा टेढ़ा में जा रहा है, ठीक है। तो ये त्रिकोण तरीके से है थोड़ा सा, तो इसको कैसे निकालेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दो चीज, दो चीज आप क्लियर कर लीजिए कि आपका ये होता है क्या लेंथ, ये होता है लेंथ, लेंथ मीन्स क्या होता है लंबाई, लंबाई, लेंथ मीन्स लंबाई होता है, ठीक है। और एक होता है breadth, breadth मीन्स क्या होता है, breadth मीन्स होता है चौड़ाई, क्या होता है चौड़ाई, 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 ठीक है। ये दो चीज आपको क्लियर करना है, ठीक। चलिए शुरू करते हैं आगे। ये दो चीज आपको आने के बाद हम सबसे पहले क्या करेंगे, वीडियो को आप ध्यान से देखना। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है 100 फीट, तो हम सबसे पहले क्या निकालेंगे, लेंथ निकालेंगे। क्या लेंथ, देखो तो देखो लेंथ निकालने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस वाले साइड को और इस वाले साइड को दोनों को प्लस कर देंगे। क्या कर देंगे, इस दोनों साइड को प्लस कर देंगे, यानी कि जोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा 100 प्लस में 50, ठीक है। तो आपका टोटल कितना आ गया, ये ये टोटल आ गया आपका 150, ठीक है। ये 150 फीट आ गया। लेकिन अब इसमें हम क्या करेंगे, औसत निकालेंगे। औसत यानी कि रेशो निकालना पड़ता है हमें। क्यों निकालेंगे रेशो, क्योंकि देखो इसकी लंबाई क्या है ज्यादा है, इसकी कम है, इसलिए हम इसको रेशो निकालते हैं। चलिए औसत निकाल लेते हैं। तो औसत निकालने के लिए क्या करेंगे, इसको सिर्फ दो से डिवाइड कर देंगे। किससे? दो से भाग दे देंगे। दो से भाग क्यों देंगे? कि हमने दो साइड को जोड़ा था इसलिए दो से भाग दे देंगे, ठीक है। जब इसको दो से भाग देंगे तो हमारा निकल के आ जाएगा पिछहत्तर फीट, ठीक है। यानी कि औसत जो इसकी जो फीट निकल के आया वो कितना आया? पिछहत्तर फीट। आपको यही करना है फ्रेंड, क्या करना है, सबसे पहले ये वाले, इस वाले साइड को और इस वाले साइड को क्या करना है, आपस में जोड़ लेना है, यानी कि प्लस कर देना है, ठीक है। और उसके बाद दो से भाग कर देना है, यानी कि दो से डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, ये वाली साइड तो हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम करेंगे इस वाले साइड को, ठीक है, यानी कि इस दोनों साइड को हम जोड़ देंगे तो ये निकाल, ये निकल जाएगा हमारा ब्रेथ। क्या निकलेगा? ब्रेथ, ठीक है। ब्रेथ निकालने के लिए क्या करेंगे, 40 फीट प्लस में 50 फीट, ठीक है। इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो हमारा जो आंसर निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, 90 फीट, ठीक है। ये हमारा 90 फीट आएगा। अब हम निकालेंगे इसका औसत, औसत यानी कि रेशियो। औसत निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, 90 को हम क्या करेंगे, दो से भाग दे देंगे, यानी कि डिवाइड कर देंगे। जैसे दो से भाग देंगे तो ये हमारा निकल के आ जाएगा 45 फीट, ठीक है। आप देख सकते हो, आप यहाँ पे ये निकल के आया हमारा 45 फीट और ये निकल के आया हमारा 75 फीट, ठीक है। तो ये जो 75 है वो हमारा लेंथ हो गया, यानी कि ये लेंथ, ठीक है, ये जो लेंथ होता है ये 75 फीट लेंथ हो गया, ठीक है। और उसके बाद ब्रेथ जो है वो हमारा क्या हो गया, 45 फीट, यानी कि 45 फीट, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम निकालेंगे एरिया, ठीक है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल निकालेंगे, ठीक है, यानी कि एरिया ऑफ आयत का क्षेत्रफल। अब आपको कुछ नहीं करना, इन दोनों को क्या कर देना, गुना कर देना है, क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है एल इंटू बी, ठीक है, यानी कि एल इंटू बी, लेंथ गुना में ब्रेथ, ठीक है। तो इसको जब आपस में दोनों को गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, देखो ये आ जाएगा पिछहत्तर गुने पैंतालीस। तो इसको जब गुना करेंगे तो आपका आंसर निकल आएगा 3375। ये आपका क्या निकल गया है, स्क्वायर फीट, यानी कि टोटल जमीन स्क्वायर फीट में है, ठीक है। ये आपका स्क्वायर फीट आ गया, ठीक है, स्क्वायर फीट टोटल जमीन का। अब ध्यान से देखने वाली बात है फ्रेंड, अगर इसको हम गज में कन्वर्ट करेंगे, गज में किस में बदलेंगे हम, गज में। तो गज में निकालने के लिए क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है, यानी कि गज में जैसे ही निकालना होगा हमें, तो गज में निकालने के लिए हम इसको क्या करेंगे, 9 से भाग दे देंगे। क्या करेंगे, इसका फॉर्मूला ही होता है कि गज निकालने के लिए 9 से हम क्या करेंगे, भाग दे देंगे। तो जैसे ही 9 से भाग देंगे तो जब इसको काटेंगे तो हमारा कट के जो आंसर आएगा, यहाँ लिख देता हूं मैं, तो वो हमारा आएगा 375 गज, ठीक है, 375 गज, यही हमारा फाइनल आंसर होगा फ्रेंड्स। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो को शेयर करें, को लाइक भी कर दीजिएगा, और अगर नए व्यूअर्स है चैनल में तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।